Kailash Vijayvargiya इंदौर एक से विधानसभा चुनाव लड़ रहे हैं। नामांकन जमा भी करा चुके हैं। एमपी में नामांकन जमा कराने का आखिरी तारीख 30 अक्टूबर थी, जो कि निकल चुकी है, लेकिन अब Kailash Vijayvargiya के नाम पर आपत्ति जताई जा रही है। उनके नामांकन को खारिज करने की मांग भी की जा रही है। तो क्या है पूरा मामला जिस कारण से खारिज हो सकता है विजयवर्गीय का नामांकन? बीजेपी महासचिव Kailash Vijayvargiya ने सोमवार को मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव के लिए इंदौर एक से अपना नामांकन तो दाखिल कर दिया है, लेकिन बीजेपी महासचिव चुनाव लड़ भी पाएंगे या फिर नहीं, ये सवाल जरूर उठने लगे हैं। दरअसल 1999 की छत्तीसगढ़ की अदालत से जुड़े एक मामले में बीजेपी महासचिव Kailash Vijayvargiya की मुश्किलें बढ़ सकती हैं। छत्तीसगढ़ के दुर्ग में एक न्यायिक मजिस्ट्रेट प्रथम श्रेणी अदालत ने विजयवर्गीय को भगोड़ा घोषित किया था और उनके खिलाफ 2019 में स्थायी गिरफ्तारी वारंट भी जारी किया गया था। एक आपराधिक मामले में कोर्ट के नोटिस का बार बार जवाब नहीं देने के कारण उन पर यह कार्रवाई की गई थी। मामले में शिकायतकर्ता पूर्व एडवोकेट जनरल कनक तिवारी ने कहा कि उन्नीस सौ अट्ठानवे में Kailash Vijayvargiya ने उन पर भ्रष्टाचार के आरोप लगाए थे। उसी समय मैंने विजयवर्गीय से माफी मांगने की भी मांग की थी। विजयवर्गीय ने माफी नहीं मांगी तो 1999 में उनके खिलाफ मामला दर्ज कराया गया और अब यही मामला Kailash Vijayvargiya की मुश्किलें भी बढ़ाता हुआ दिख रहा है। विजयवर्गीय लगभग 10 साल बाद किसी विधानसभा चुनाव में हिस्सा ले रहे हैं। उनके नामांकन पत्र दाखिल करने के बाद अदालत के आदेश सोशल मीडिया पर सामने आ गए। अब कांग्रेस की ओर से दावा किया जा रहा है कि बीजेपी नेता ने अपने नामांकन में अपने ऊपर दर्ज केस की जानकारी छिपाई है, इसलिए उनका नामांकन रद्द होना चाहिए। जबकि विजयवर्गीय ने सफाई देते हुए कहा है कि मैं कनक तिवारी को जानता हूं, वो कांग्रेस के नेता हैं, मुझे केस के बारे में नहीं पता, मेरे पास कोई समन नहीं आया और इस मामले के बारे में मुझे अभी ही पता चल रहा है। अब Kailash Vijayvargiya का सफाई उनका बचाव कर पाती है या उनका नामांकन खारिज होता है, इसे लेकर बीजेपी की चिंता जरूर बढ़ती हुई दिख रही है। db live ki report.